नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। लड़े के बा, अड़े के बा, पीछे ना हटे के बा। बता दें कि अब इसी नई रणनीति के साथ राजद bihar में आगे बढ़ेगी। बता दें कि बीते दिन राजद की कार्यकारिणी बैठक थी। इस बैठक में लालू प्रसाद यादव अपने फॉर्म में नजर आए और खुलकर उन्होंने अपने विरोधियों पर हमला बोला और विरोधियों पर हमला बोलने के साथ ही लालू प्रसाद यादव ने अपने कार्यकर्ताओं को और नेताओं को प्रशिक्षण भी दिया है कि किस तरह से हमें bihar में आगे बढ़ना है और प्रदेश स्तर पर राजद को मजबूत बनाना है। ऐसे में अब नई रणनीति के तहत राजद आगे बढ़ेगी, जिसमें ये स्लोगन लालू प्रसाद यादव ने बताया है कि अब हमें लड़े के बा, अड़े के बा और पीछे ना हटे के बाद। बता दें कि राजद में नए राष्ट्रीय अध्यक्ष भी बनाएंगे, इसको लेकर तारीख का ऐलान भी खुद लालू प्रसाद यादव की तरफ से किया गया है। ऐसे में क्या कुछ कहना है लालू प्रसाद यादव का, किस तरह से उन्होंने राजद को मजबूत करने की बात कही है और किन-किन बदलाव को लेकर लालू प्रसाद यादव ने चर्चा की है, इसकी पूरी जानकारी आपको देते हैं। बता दें कि राजद लड़े के बा, अड़े के बा, पीछे ना हटे के बा रणनीति पर चलेगा। ऐसे में गुरुवार को राजद की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में पार्टी के संगठनात्मक चुनाव कार्यक्रम पर मोहर लगी है। राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव 11 अक्टूबर को और प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव 21 सितंबर को होगा। इसके साथ ही 12 फरवरी को लालू प्रसाद यादव सदस्यता अभियान की शुरुआत करेंगे। 30 जून तक प्राथमिक और सक्रिय सदस्य बनाए जाएंगे। इसके साथ ही 13 अगस्त को सूची और 15 सितंबर को राज्य परिषद के सदस्यों की सूची प्रकाशित की जाएगी। इसके बाद 11 अक्टूबर को दिल्ली में राष्ट्रीय परिषद की बैठक होगी और खुला अधिवेशन होगा, जिसमें नए कार्यकाल के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष का निर्वाचन होगा। इससे पहले lalu yadav ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी का उद्घाटन किया। बता दें कि बैठक में लालू प्रसाद यादव अपने दोनों बेटे tejashwi yadav और तेज प्रताप यादव, साथ ही बेटी मीसा भारती, अब्दुल बारी सिद्दीकी समेत 25 राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष समेत सभी कार्यकर्ता, एमएलए, एमएलसी के साथ इस बैठक में उपस्थित थे। तो बता दें कि बीते दिन जो बैठक राजद में की गई है, इसमें कई अहम फैसले राजद ने लिए हैं। साथ ही साथ इस रणनीति पर भी चर्चा की गई है कि अब आगे किस तरह से बढ़ना है, सरकार को किस तरह से उजागर करना है, उनकी कमियों को किस तरह से दिखाना है और जनता के बीच आखिर किन किन मुद्दों को लेकर जाने से राजद को जनता का सपोर्ट मिलेगा, इन तमाम बातों पे चर्चा की गई है। और साथ ही नए राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने को लेकर भी अब मोहर लग चुका है। लेकिन सबसे पहले सदस्य को राजद में शामिल करवाने की जो मुहिम है वो चलेगी, यानी कि सदस्यता जो है वो ग्रहण करवाई जाएगी और इसी को लेकर जो अभियान है वो राजद में शुरू किया जाएगा, जिसके बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव दिल्ली में होगा। तो बता दें कि कई तरह से लालू प्रसाद यादव ने अपने कार्यकर्ताओं और नेताओं को प्रशिक्षण भी दिया है कि आखिर किन किन मुद्दों पे हम आगे बढ़ सकते हैं और bihar में अपने पैठ को और भी ज्यादा मजबूत कर सकते हैं। और इसी नई रणनीति के साथ अब राजद आगे के दाव को खेलेगी और साथ ही जो सरकार गिराने की बात राजद की तरफ से कही जा रही है, इसको लेकर भी राजद के भीतर खाने प्लानिंग चल रही है कि किस तरह से cm nitish kumar की सरकार को bihar में गिराई जाए। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।